नमस्कार दोस्तों, Help Video Hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे Help Video Hindi channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और पास बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सहारा का रिफंड पोर्टल आप किस प्रकार लॉगिन करेंगे और उसमें क्या-क्या आपको करना होगा जब जाकर आपका फॉर्म रीसबमिट होगा, इसके बारे में आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यदि आपने फेस वन में आवेदन करते हैं रीसबमिट का, तो आपको जीरो से दस हजार रुपए की जितनी भी एफडीआर है वो पंद्रह नवंबर दो हजार तेईस से शुरू हो गई है, तो आपको ये अमाउंट मिल जाएगा। यदि आप फेज टू में करते हैं तो आपको बीस हजार रुपए मिल जाएंगे पच्चीस नवंबर दो हजार तेईस से, ये भी इसके भी फॉर्म आप शुरू कर सकते हैं। और यदि उसके बाद में आप यदि पूरी तरह से डिपोज, डिपोजिटर एलिजिबल है, यदि आपको पैसा पा, वापस पाने के हकदार हैं, तो आपका जितना भी अमाउंट है वो आपको मिल जाएगा। और जो भी आप रीसबमिट एप्लीकेशन कर रहे हैं, यदि उसमें किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो गई तो आपको पैंतालीस दिन रुकना होगा, और यदि आपका फॉर्म एकदम सही है तो भी आपको पैंतालीस दिन के बाद में ही भुगतान किया जाएगा। तो रीसबमिट पोर्टल पे आने के लिए आपको वही सहारा का पुराना वाला पोर्टल है और उसमें रीसबमिट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, और ऊपर जो भी लाइन चल रही है इसमें भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद में रीसबमिट लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आ जाना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको claim request number C R N पूछा जा रहा है। तो आपने जिस समय पहले आपने आवेदन किया था तो ये आपके पास नंबर का प्रिंट आउट आपने जरूर लिया होगा। यदि किसी कारणवश यदि आपका ये नंबर आपको गुम हो चुका है तो आप सहारा का वो पुराना पोर्टल उसमें लॉगिन होकर ये नंबर आपको वहां पे आसानी से मिल जाएगा। तो इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। अब यहाँ पर जो क्लेम रिक्वेस्ट नंबर है, सीआरएन नंबर है, वो आपको डालना होगा, तो उस पोर्टल पे आपको मिल जाएगा। नहीं है मिले तो आप लॉगिन कर सकते हैं, लॉगिन करने के बारे में भी मिल जाएगा। जो आपने फॉर्म स्कैन किया था उस पर भी ये नंबर आपको आसानी से मिल जाता है। उसके बाद में यहाँ पर कैप्चा डाल देना है। जो कैप्चा आपके सामने ऊपर लिखा हुआ है वही आपको यहाँ पे नीचे डालकर वैलिडेट पे क्लिक कर लेना है। वैलिडेट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप जो आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पे ओटीपी आएगी। तो यहाँ पर आपके जो भी आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पे एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। तो ध्यान रखना है कि जो आपने पिछली बार मोबाइल नंबर दिया था, पहले जो ओटीपी आ रही थी उस पे नहीं आएगी, बल्कि आपके जो आधार से मोबाइल लिंक है उसी पर ये ओटीपी जाएगी। वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है। वेरीफाई ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप आधार पर ओटीपी को वेरीफाई करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर बहुत सारी जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो लिखी हुई है, वो आप चेक कर सकते हैं कि आपको किस प्रकार आपकी जो इंफॉर्मेशन कलेक्शन की जा रही है, क्या-क्या किया जा रहा है, वो सब यहाँ पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा। यहाँ पर जो भी आपका आधार में नाम है, पिता का नाम है, आपका एड्रेस है, वो आ रहा है। नीचे आपको यहाँ पर आधार सीडेड बैंक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कौन सा आधार से सीडेड बैंक है। यदि ये नाम आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो ग्रेट बैंक नेम पे आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर जो भी आधार से सीडेड बैंक है वो आ जाएगा। तो आपको फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए ये ऑप्शन आ रहा है मेंबरशिप का, जो भी आपका अमाउंट है वो भी प्रॉब्लम आ रही है। क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर जो भी आपके संशोधन के लिए रिक्वायर्ड है वो यहाँ पे आ रही है। तो यहाँ पर आप इस पे क्लिक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि यहाँ पर claimed depositor detail not in the Sahara society database, not a member of the society, your claim can not be proceed as the detail of the claim not match with the record provided by Sahara in the portal, kindly contact the responsibility society और resubmit correct detail. उसके बाद में यहाँ पर Aadhaar full name does not match with the database record provide the society. तो ये दो चीजें आ रही हैं, आपको इनको ठीक करके वापस रीसबमिट करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर एक्शन वाला ऑप्शन है, इस पे क्लिक करके आपको करना है। तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मेंबरशिप नंबर दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लमें आ रही हैं और जो भी है उसके बाद में यहाँ पर आपको अपलोड कर लेना है। यहाँ पर अपलोड अब की पीडीएफ और जेपीजी में भी आप कर सकते हैं और रिव्यू एवरी सबमिट का यहाँ पर लिस्ट में ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों ये इस प्रकार आप जो सोसाइटी का रीसबमिट फॉर्म भर सकते हैं वो इस प्रकार भर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।